Question No.21 की तरफ को चलो बहुत राधा Most Commonly Used Reducing Agent इस देखो ये सब Reducing Agent की तरह काम करते हैं लेकिन सवाल ये हो रहा है कि Most Commonly Used Reducing Agent कौन सा है Common Sense की बाद है SNCL4 आपको पता होना चाहिए Reducing Agent का काम क्या होता है Reducing Agent दूसरे का Reduction करता है तो अपना क्या करता है Oxidation Reducing Agent अपना Oxidation करता है मतलब अपने अंदर से Electron की निकालने की Tendency उसकी होती है अगर आप बात करोगे Tin की और Copper की Hydrogen तो नहीं निकालेगा ना किलोरी निकालेगा Tin और अगर Copper की बात करोगे तो Tin बहतर है Electron Lose करने में जब ये बहतर है तो इसका मतलब यही सबसा अच्छा Reducing Agent के लाएगा Reducing Agent समझोगा Oxidizing Agent क्या होता है दूसरे का Oxidation करता है अपने पास कोई Electron लेता है जबकि Reducing Agent एलेक्टोन देता है तो ये Electron देने की Tendencies के पास है चलो आगे चलते हैं समझ गया आप लो